स्टूडेंट्स, मैं Subhash Chandra Nehra, assistant professor, government girls college Nagaur. आज हम सिंधु घाटी सभ्यता, जिसको हड़प्पा सभ्यता या सिंधु सरस्वती सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है, के बारे में चर्चा करेंगे। सिंधु सभ्यता भारतीय इतिहास में कांस्य युगीन सभ्यता के रूप में ज्ञात है, क्योंकि इस समय प्रस्तर अर्थात पत्थर व ताम्र के साथ साथ कांस्य का भी प्रयोग देखने को मिलता है। सिंधु सभ्यता से संबंधित हड़प्पा टीले की ओर ध्यान सर्वप्रथम 1826 ईस्वी में चार्ल्स मैसन ने आकर्षित किया, किंतु अभी तक इसका कोई उत्खनन नहीं हो पाया। अठारह ईस्वी में जब कराची से लाहौर के बीच रेलवे रेलवे लाइन का निर्माण किया जा रहा था, तब रेल लाइन पर बिछाने के लिए हड़प्पा के इस टीले से ईंटें निकाली गई। उस समय जॉन बर्टन व विलियम बर्टन ने एक महत्वपूर्ण सभ्यता के दबे होने का संकेत दिया, किंतु अभी तक इसका कोई उत्खनन नहीं हुआ। सर्वप्रथम माधव स्वरूप वत्स व दयाराम साहनी के द्वारा 1920-21 में हड़प्पा नामक टीले का उत्खनन किया गया, जो कि आधुनिक पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में मोंटगोमरी ज़िले में रावी नदी के बाएँ तट पर स्थित है। हड़प्पा को सिंधु सभ्यता का तोरण नगर अर्थात gateway city of Indus valley civilization भी कहा जाता है। 1922 ईस्वी में राखल दास बनर्जी ने पाकिस्तान के सिंध क्षेत्र में लरकाना ज़िले में मोहनजोदड़ो का उत्खनन किया, जो सिंधु नदी तट के बाईं तट पर स्थित है। उल्लेखनीय है कि राखलदास बनर्जी मूल रूप से कुषाणकालीन बौद्ध स्तूप का उत्खनन कर रहे थे, जो इसी टीले पर स्थित था। अब हम मोहनजोदड़ो के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। मोहनजोदड़ो का शाब्दिक अर्थ है मृतकों का टीला। इसे सिंध का नखलिस्तान भी कहा गया है। हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के उत्खनन के बाद 1924 ईस्वी में सर जॉन मार्शल ने लंदन वीकली नामक पत्रिका में सिंधु सभ्यता की विधिवत घोषणा की। 1931 में एन जी मजुमदार व 1935 में अर्नेस्ट मैके ने चन्हूदड़ो का उत्खनन किया, जो पाकिस्तान के सिंध क्षेत्र में लरकाना ज़िले में सिंधु नदी के बाएँ तट पर स्थित है।
इसे सिंधु सभ्यता का औद्योगिक नगर भी कहा जाता है। उन्नीस सौ चौवन से छप्पन के मध्य एस आर राव द्वारा लोथल का उत्खनन किया गया, जो गुजरात के अहमदाबाद ज़िले में भोगवा व साबरमती नदी के बीच स्थित है, मुख्यतः भोगवा नदी की ओर। लोथल को लघु हड़प्पा या लघु मोहनजोदड़ो भी कहा जाता है। राजस्थान में इस सभ्यता का महत्वपूर्ण केंद्र कालीबंगा है, जिसकी जानकारी उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में अमलानंद घोष द्वारा की गई, किंतु उत्खनन उन्नीस सौ उनसठ साठ ईस्वी से लेकर उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी के बीच किया गया। यह उत्खनन बी के लाल व बी के थापर के द्वारा किया गया। बाद में अमलानंद घोष ने भी यहाँ उत्खनन कार्य किया। यह स्थल हनुमानगढ़ जिले में घग्गर नदी के क्षेत्र में स्थित है। सिंधु सभ्यता से संबंधित अन्य महत्वपूर्ण स्थल गुजरात के कच्छ क्षेत्र में धोलावीरा है। यद्यपि इसका प्रारंभिक उत्खनन उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में जगपति जोशी के द्वारा किया गया, किंतु मुख्यतः उत्खनन उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में आर एस बिष्ट के द्वारा किया गया। स्थापत्य की दृष्टि से इसे सिंधु सभ्यता का सबसे सुंदर नगर माना जाता है। गुजरात में आए भूकंप के कारण यह करीब करीब नष्ट हो गया है। उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के नेतृत्व में हरियाणा में कुणाल का उत्खनन हुआ, जिसकी मुख्य बात यह है कि यहाँ से चांदी के दो मुकुट मिले हैं। इसे सिंधु सभ्यता में राजतंत्रात्मक व्यवस्था की ओर संकेत माना जाता है। यद्यपि हरियाणा में स्थित राखी गढ़ी की खोज पहले ही कर ली गई थी, किंतु मुख्यतः उत्खनन उन्नीस सौ सत्तानवे निन्यानवे के मध्य अमरेंदु नाथ द्वारा किया गया। इसे भारत में सिंधु सभ्यता का सबसे विस्तृत स्थल माना जाता है। अब हम प्रमुख सैंधव स्थल अर्थात सिंधु घाटी सभ्यता के स्थलों के बारे में चर्चा करेंगे। अफगानिस्तान में इसके दो मुख्य स्थल हैं, एक का नाम है शोरतुगोई और दूसरे का नाम है मुंडीगाक।
पंजाब जो पाकिस्तान में स्थित है, वहाँ इस सभ्यता के स्थल हड़प्पा जो कि मोंटगोमरी ज़िले में स्थित है। पाकिस्तान के ही बलूचिस्तान में इसके प्रमुख स्थल जिसमें सूतक गेंडोर जो कि दास नदी के किनारे स्थित है, सोतुका कोह जो कि शाहीकोर नदी के किनारे स्थित है, बालाकोट विंदार नदी के किनारे स्थित है, डाबरकोट, कुल्ली, नाल, मेही आदि बलूचिस्तान में स्थित सिंधु घाटी सभ्यता के स्थल हैं स्थल हैं। अब पाकिस्तान के सिंध क्षेत्र में इसके स्थल हैं मोहनजोदड़ो, चन्हूदड़ो, जुदेरजोदड़ो, लोहमजोदड़ो, अमरी, कोटदीजी, अलादीनो। उत्तर पश्चिम सीमांत क्षेत्र में गोमल घाटी में स्थित गुमला। अब भारत में स्थित विभिन्न प्रांतों में सिंधु घाटी सभ्यता के स्थलों के बारे में देखते हैं, जैसे भारत के पंजाब में संघोल, चंडीगढ़, रोपड़, कोटला नियंग खान। कश्मीर में इसके दो स्थल हैं, एक मांडा। उत्तर प्रदेश में इसके स्थल हैं आलमगीरपुर व हुलास। हरियाणा में इसके विभिन्न स्थल हैं जैसे कि बनवाली, कुणाल, राखीगढ़ी, मिताथल, भगवानपुरा। राजस्थान में इसके दो स्थल हैं, कालीबंगा और पीलीबंगा, जो कि हनुमानगढ़ ज़िले में स्थित है। महाराष्ट्र में इसके स्थल हैं दायमाबाद। गुजरात प्रांत में है रंगपुर, मालवण, सूरकोटदा, प्रभास पाटन, लोथल, कुंतासी, भगवतराव, धोलावीरा, रोजदी, देसलपुर आदि। इस प्रकार यह सभ्यता उत्तर में जम्मू कश्मीर के मांडा से लेकर दक्षिण में महाराष्ट्र के दैमाबाद व पश्चिम में सूतका इंदौर से लेकर पूर्व में उत्तर प्रदेश के आलमगीरपुर तक स्थित है। प्रारंभ में यह सभ्यता का कुल क्षेत्रफल बारह हजार सॉरी बारह लाख निन्यानवे हज़ार छः सौ स्वीकार किया गया था, जो कि वर्तमान उत्खनन के परिप्रेक्ष्य में पंद्रह से बीस लाख स्क्वायर किलोमीटर तक संभावित है। इसे सिंधु सभ्यता का नाम तब दिया गया था जब केवल दो ही स्थलों का उत्खनन किया गया, किंतु वर्तमान में विस्तार को देखते हुए यह नाम उपयुक्त प्रतीत नहीं होता। इसके लिए एक नया नाम सिंधु सरस्वती संस्कृति भी सुझाया गया, किंतु यह भी अपने आप में पूर्णतः नहीं। सभ्यता का उपयुक्त नाम हड़प्पा संस्कृति स्वीकार्य है, क्योंकि प्रथम उत्खनन हड़प्पा में ही किया गया था, इसलिए इसका नाम सर्वसम्मति से हड़प्पा सभ्यता रखा गया। विस्तृत सैंधव स्थल, सबसे बड़े आकार के जो सैंधव स्थल प्राप्त हुए हैं वो हैं मोहनजोदड़ो, राखीगढ़ी, गनेरीवाल वाला, हड़प्पा और धोलावीरा। सिंधु सभ्यता से संबंधित लिखित साक्ष्य तो मिले हैं। महादेवन व विश्वनाथन द्वारा किए गए शोधों के आधार पर चौबीस सौ सड़सठ अभिलिखित साक्ष्य का पता लगाया था, पर अब इनकी संख्या बढ़कर तीन हजार के आसपास हो गई। सिंधु लिपि को पढ़ने का प्रथम प्रयास 1925 ईस्वी में पेडेल के द्वारा किया गया। बाद में क्रमशः Langton, C Jacques, father Heras, T Ramachandran, Fateh Singh, Prannath, Ranganath, B M Barua Barua आदि के ने किया। नवीनतम प्रयास नटवर झा, राजाराम आदि ने किया। इनका विचार है कि सिंधु लिपि सिलेबिक है, जिसमें वैदिक क्लोस्ट शब्दों को निगूढ़ को उत्कीर्ण किया गया है। धनपत सिंह धनिया ने इसके विभिन्न शब्दों को पढ़ने का दावा भी किया है, जैसे चक्रम, चक्रवर्ती, भृंगपत, भृंगपत चक्रम, चक्रधर। इनके विचार हैं कि भृंगपत से ही आगे चलकर भारत शब्द बना। फादर हेरास ने तो इसे तमिल भाषा से स्वीकृत करने का भी प्रयास किया, लेकिन अभी भी सिंधु लिपि को पूर्ण रूप, पूर्ण व प्रमाणिक रूप से पढ़ा नहीं जा सका। सिंधु लिपि भावचित्रात्मक है, संभवतः जिसमें चित्राक्षरों के रूप में अभिव्यक्ति की गई है। जो साक्ष्य उत्खनन में मिले हैं उसे ज्ञात होता है कि सिंधु लिपि बाएँ दाएँ से बाएँ व बाएँ से दाएँ लिखी जाती थी, इसलिए इसे बैस्ट्रोफेदन नाम दिया। सिंधु सभ्यता के विभिन्न पक्षों की जानकारी के स्रोत हैं उत्खनन में प्राप्त विभिन्न अवशेषों से किन इसमें शैल खड़ी प्रस्तर व पक्की मिट्टी से निर्मित मोहरें विशेष उल्लेखनीय हैं, जो ये मोहरें बटनाकार, आयताकार, वर्गाकार, गोल छड़नुमा आदि विभिन्न रूपों में मिली हैं, लेकिन इनमें वर्गाकार व आयताकार विशेष उल्लेखनीय हैं, जहां वर्गाकार मोहरों पर चित्र व लेख दोनों प्राप्त हुए हैं। धन्यवाद। शेष अगले वीडियो में।